Hello guys, I am SUJATA SAHU, welcome in my channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे M.Sc के कुछ टॉपिक्स की। ये फोर्थ सेमेस्टर का पार्ट है। पैरासाइटोलॉजी आपको एक सब्जेक्ट, ऑप्शनल सब्जेक्ट मिलेगा जो हर स्टूडेंट के लिए अलग-अलग होता है। जैसे कुछ बच्चों को मेरिट वाइज या फिर उनके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग एंडोक्राइनोलॉजी मिल सकता है, पैरासाइटोलॉजी मिल सकता है, एंटोमोलॉजी मिल सकता है। तो डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट में आपको डिफरेंट डिफरेंट, अ, चीज़ों की, एनिमल्स की स्टडी करनी पड़ेगी। मेरा था पै-, अ, पैरासाइटोलॉजी, तो मुझे, मैं पैरासाइट्स के ऊपर वर्क करती थी, प्लस उनकी इंफॉर्मेशन, उनकी लाइफ साइकिल हमें सब कुछ बताया जाता था, प्लस उनकी स्लाइड्स बनवाई जाती थी। हम लोग को पैरासाइट्स लाइव निकालना पड़ता था डिसेक्शन के थ्रू और उनको प्रिजर्व भी करना पड़ता था। तो वो स-, अ, प्रैक्टिकल पार्ट है। इसमें हम इस टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे, Gyrodactylus, जो कि एक पैरासाइट है। पैरासाइट ऐसे जीव होते हैं जो दूसरे एनिमल्स या फिर ऑर्गेनिज्म पे सर्वाइव करते हैं, उन्हीं से वो अपना फूड लेते हैं, प्लस अपनी प्रोजनी यानी अपनी जनसंख्या बढ़ाते हैं, उनसे अपना शेल्टर लेते हैं। ठीक, कुछ पैरासाइट एक्टो पैरासाइट होते हैं, यानी वो उस होस्ट पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म के बॉडी के बाहर सर्वाइव करते हैं, यानी उन्हीं से अटैच होंगे लेकिन उनकी बॉडी के अंदर नहीं होंगे, बाहर सर्वाइव करेंगे, तो उनको हम एक्टो पैरासाइट कहते हैं। प्लस जो पैरासाइट परजीवी किसी भी एनिमल्स के अंदर रहते हैं उन्हें हम एंडो पैरासाइट कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक एग्जांपल दूंगी, आप लोगों ने लाइस का नाम सुना होगा, जुएं, ठीक, तो वो एक एक्टो पैरासाइट है। क्यों? क्योंकि वो ह्यूमन बींग्स के हेड रीजन में पाया जाता है, यानी बाहर पाया जाता है। वहीं अगर हम टेनिया सोलियम की बात करें तो वो ह्यूमन बींग्स के अंदर पेट में पाया जाता है, वो आंत में पाया जाता है और वो काफ़ी लंबा होता है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट पैरासाइट्स होते हैं जो कि डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिज्म के अंदर मिलते हैं। अब ये सारे होस्ट डॉग्स हो सकते हैं, एनिमल्स हो सकते हैं, डॉग हो गया, बफेलोज हो गए, गोट हो गया, शीप हो गई, और ह्यूमन बींग्स में भी कभी-कभी मिलते हैं। फिशेज हो गई। तो हम यहाँ पे Gyrodactylus के ऊपर फोकस करेंगे। ये प्रेजेंटेशन था, एक्चुअली आपको भी, अ, प्रेजेंटेशन बनाने के लिए कहा जाएगा, प्लस आपको उस पर्टिकुलर प्रेजेंटेशन को रिप्रेजेंट करना पड़ेगा और आपकी क्लासमेट्स आपसे क्वेरीज करेंगे, क्वेश्चंस पूछेंगे, प्लस आपके मेंटोर्स एंड सुपरवाइजर्स और जो भी टीचर होंगे वो आपसे क्वेश्चन पूछेंगे। तो आपको अपना टॉपिक अच्छे से याद करना है और समझना है। तो यहाँ पे हम वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हम इसकी क्लासिफिकेशन के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, kingdom Animalia, phylum Platyhelminthes. Platyhelminthes में इसलिए रखा गया क्योंकि इनकी बॉडी काफ़ी सॉफ्ट होती है, इनमें कोई रिंग्स नहीं पाई जाती हैं, यानी सेगमेंट्स नहीं पाए जाते हैं, और इनकी बॉडी काफ़ी सॉफ्ट होती है और ये अपना भोजन दूसरे एनिमल से लेते हैं और इनकी बॉडी फ्लैट भी होती है। ठीक, अब क्लास मोनोजीनिया है, तो मोनोजीनिया से यहाँ पे ये तात्पर्य है कि ये जो इनकी पूरी लाइफ साइकिल होती है वो सिर्फ एक सिंगल होस्ट पे ये सर्वाइव करते हैं, यानी इनकी पूरी जो लाइफ साइकिल कंप्लीट होगी वो सिर्फ एक ही सिंगल होस्ट पे होगी, जो कि एक फ़िश होती है, सैल्मन फिश। तो इसीलिए इसे मोनोजीनिया में रखा गया है। डाइजीनिया अगर होता तो इसका मतलब ये होता है कि किसी भी पैरासाइट की लाइफ साइकिल दो होस्ट पे रन होती है, चलती है, यानी अगर उसका पहला होस्ट ह्यूमन बींग्स है तो दूसरा होस्ट कोई एनिमल होगा। तो अगर ऐसा होता है तो वो डाइजीनिया में क्लास में रखा जाता है। तो यहाँ पे मोनोजीनिया है, यानी इसकी पूरी लाइफ साइकिल सिर्फ एक होस्ट पे रन करेगी। उसके बाद ऑर्डर है, देन फैमिली है गायरोडेक्टाइलिडेई, उसके बाद है जीनस Gyrodactylus. यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि जीनस को अंडरलाइन किया गया है, क्यों? क्योंकि ये रूल है कि हमें जीनस प्लस स्पीशीज नेम को अंडरलाइन करना है। और जीनस नेम हमेशा स्टार्ट होता है कैपिटल लेटर से, इसका फर्स्ट लेटर कैपिटल होता है और स्पीशीज़ में फर्स्ट लेटर स्मॉल होता है। यहाँ पे आप पिक्चर्स देख सकते हैं। एक बात और मैं बताना चाहूँगी, यहाँ पे आपको इसकी पिक्चर ब्लैक एंड वाइट दिख रही है, क्यों? क्योंकि पैरासाइट्स जनरली कोई कलर के नहीं होते, क्योंकि ये आपको बॉडी के अंदर मिलेंगे या फिर बॉडी के बाहर मिलेंगे, और ये माइक्रोस्कोपिक होते हैं, यानी आप Gyrodactylus को अपनी खुली आंखों से नहीं देख सकते, आपको माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ेगी। माइक्रोस्कोप ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि स्मॉल स्मॉल काफ़ी छोटे छोटे ऑर्गन्स को देखने के काम आता है, जिन्हें हम आप खुली आंखों से नहीं देख सकते हैं। तो सबसे पहले Gyrodactylus को किसने रिपोर्ट किया था? नॉर्डमैन ने। उसके बाद एरिस हैरिस सॉरी हैरिस एटॉल ने रिपोर्ट किया था। 409 स्पीशीज़ इसकी ढूंढी जा चुकी हैं और इनके होस्ट कितने मिल चुके हैं? 400 से ज़्यादा होस्ट हैं। ये एक्टोपैरासाइट है, मैंने पहले भी बताया था एक्टोपैरासाइट वो होते हैं, ऐसे परजीवी होते हैं जो अपने होस्ट की बॉडी के बाहर सर्वाइव करते हैं और उनसे अपना फूड लेते हैं। उसके बाद है they are host specific also found in the other species of.
Fishes cosmopolitan in distribution. Third sorry fourth point है इसका कि ये होस्ट स्पेसिफिक होंगे, यानी अगर ये सैल्मन फ़िश के ऊपर पाए जा रहे हैं तो ये उसी पर्टिकुलर स्पीशीज़ के फ़िश पे पाए जाएँगे, बाकी किसी और फ़िश पे नहीं मिलेंगे। कॉस्मोपॉलिटन डिस्ट्रीब्यूशन में ये यानी पूरी दुनिया में ये पाए जाते हैं, ऐसा नहीं है कि पर्टिकुलर सिर्फ एक कंट्री या फिर एक एरिया में ये मिले। ठीक, उसके बाद इसके कुछ ओरिजन्स हैं, तो ओरिजन हम स्किप करते हैं। ये जनरली अभी तक रशिया, बाल्टिक रीजन, फिनलैंड और स्वीडन में मिला है और इसकी कई स्पीशीज़ नॉर्वे में भी मिली है। हैबिटेट के बारे में बात करते हैं कि मतलब इनका क्या कहते हैं रहन सहन कैसा है, इनका आ, किस कैसे किस कंडीशन में ये रहते हैं। तो Gyrodactylus सैलरिस की हम बात कर रहे हैं, ये काफ़ी छोटे होते हैं, मोनोजीनियन, यानी ये अपनी लाइफ साइकिल सिर्फ एक ही होस्ट पे कंटिन्यू करते हैं। और इनका जो आ, इनकी लेंथ जो होती है 0.5 mm होती है, यानी काफ़ी कम है, इसीलिए ये माइक्रोस्कोपिक है। और ये अटलांटिक जो सैल्मन फिश होती है उसके ऊपर ये मिलते हैं। अब इनकी बॉडी जो होती है वो लीच लाइक होती है, यानी आपने जोंक देखा होगा उसी तरह से होते हैं, इसीलिए इनको कभी-कभी सैल्मन फिश फ्लूक भी कहा जाता है। मॉर्फोलॉजी की बात करें हम तो मॉर्फोलॉजी मीन्स इनका जो बॉडी का स्ट्रक्चर होता है, बाहरी बनावट कैसी होती है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले इनकी बॉडी जो होती है फ्लैट होती है और बॉडी इनकी डिवाइड होती है बॉडी में प्लस हैप्टर में। हैप्टर क्या होता है? हैप्टर एक अटैचमेंट ऑर्गन होता है जिसे हम आगे डिस्कस करेंगे, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अब इसकी अगर हम बॉडी की बात करें तो बॉडी में इसके हेड और ऑर्गन होते हैं, ग्लैंड सेल्स होती हैं, फेरिंग्स होते हैं, इंटेस्टाइनल सीका सिंपल होता है, फेरिंग्स जो इसे न्यूट्रिशन लेने में हेल्प करता है। उसके बाद ये डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स है, कॉपुलेटरी ऑर्गन है, जेनाइटल एट्रियम है, एक्सक्रीटरी ब्लैडर है, पोर्स हैं, ये सारी चीज़ें इसमें प्रेजेंट होती हैं। तो ये तो इसकी बॉडी की बात हो गई। अगर हम इसकी हैप्टर की बात करें तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे देख सकते हैं हैप्टर, इसे सबसे पहले प्राइस ने 1934 में डिस्कवर किया था और इस टर्म को दिया था पर्टिकुलर हैप्टर के नाम से। इसमें आप जो नीचे सर्कल फॉर्म में देख रहे हैं, एक एंकर बना हुआ है और प्लस छोटे छोटे स्पाइक्स यानी कांटे की तरह बने हुए हैं। सिक्सटीन हुक्स यानी टोटल सोलह हुक्स होते हैं और एक एंकर होता है, जिसकी वजह से ये क्या करता है, अपने जो होस्ट फिश होते हैं उन पे अटैच होता है, उन पे आ, क्या कहते हैं, चिपकता है और इसी हुक की हेल्प से वो उसे पेनिट्रेट करते हैं और फिश को कभी-कभी इतना इंजरी कर देते हैं और डिजीज़ भी कॉज करते हैं। तो इस हैप्टर की हेल्प से ये क्या करते हैं, ये एक अटैचमेंट ऑर्गन होता है, इसी की हेल्प से ये अटैच हो जाते हैं उस पर्टिकुलर होस्ट पर। अब इस एंकर में रूट होता है, शाफ्ट एंड पॉइंट होते हैं, तो ये आप देख सकते हैं। हम्म। अब लाइफ साइकिल की अगर हम बात करते हैं तो parasite is viviparous. Viviparous means होता है कि जो भी ऑर्गेनिज्म है वो आ, जब अपने जैसे न्यू प्रोजेनी को बर्थ करे, यानी नई प्रोजेनी, नई जीव जो होंगे उनको पैदा करे। और ओवीपेरस वो होते हैं ऐसे जीव जो अंडे देते हैं, और विविपेरस ऐसे जीव होते हैं जो यंग वंस को जन्म देते हैं। इसमें पॉलीएम्ब्रियोनी होती है। पॉलीएम्ब्रियोनी क्या होती है? जब एक फर्टिलाइज ओवम से कई सारे एम्ब्रियोज बनते हैं, ठीक, तो उस प्रोसेस को हम पॉलीएम्ब्रियोनी कहते हैं। यानी जब एक फर्टिलाइज ओवम होगा उससे डिफरेंट डिफरेंट कई एम्ब्रियो एम्ब्रियो बनेंगे, तब हम उसे पॉलीएम्ब्रियोनी प्रोसेस कहते हैं। लेकिन इसकी लाइफ साइकिल में सारे एम्ब्रियो एक साथ डेवलप नहीं होते हैं। पहले एक एम्ब्रियो डेवलप होता है, उसके बाद उसमें से जो यंग वन निकलेगा, न्यू ऑर्गेनिज्म निकलेगा, न्यू Gyrodactylus निकलेगा, उसके बाद दूसरा एम्ब्रियो डेवलप होगा। तो ये इसकी कुछ खास बातें थी कि पहले सबसे पहला एम्ब्रियो जब तक पूरी तरह से डेवलप नहीं हो जाता तब तक दूसरा एम्ब्रियो नहीं बनता है या फिर नहीं बाहर निकलता है। उसके बाद जो फर्स्ट एम्ब्रियो होगा वो उस पर्टिकुलर फिश जो कि सैल्मन फिश होगी उस पर अटैच करेगा और उससे अपना न्यूट्रिशन लेता रहेगा और एडल्ट में चेंज हो जाएगा। उसके बाद पैथोजेनिसिटी। पैथोजेनिसिटी ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें हम ये आ, ये जानते हैं कि मतलब कि कोई भी पैरासाइट किस तरह से किसी पर्टिकुलर होस्ट को इन्फेक्ट कर रहा है और डिजीज़ कॉज कर रहा है, तो उससे हम कहते हैं पैथोजेनिसिटी। ठीक, तो इस Gyrodactylus जो है हमारा पैरासाइट, वो किस तरह से होस्ट को पेनिट्रेट या फिर कैसे डिजीज़ कॉज करता है, हम ये बात इसमें समझेंगे। तो सबसे पहले पैरासाइट क्या करता है, उस पर्टिकुलर फिश से हैप्टर की हेल्प से अटैच हो जाता है। उसके बाद ये क्या करते हैं, जब हैप्टर में जो एंकर हमने बात की थी उससे ये अटैच हो जाएगा। उसके बाद जो इसके 16 शार्प हुक्स हैं वो उसमें पेनिट्रेट होंगे। तो क्या होता है फिर, ये अपने फैरिंग्स इवर्ट करता है, यानी बाहर निकालता है, और जो फिश होता है, हम्म, जो फिश होता है उसमें जो फैरिंग्स इसने निकाली है उससे एक डाइजेस्टिव सॉल्यूशन निकलता है जिसे हम प्रोटियोलिटिक एंजाइम कहते हैं, जो कि जो सैल्मन फिश है उसकी स्किन को धीरे धीरे से डिसॉल्व करती रहती है। अब जाहिर सी बात है, अगर एक होस्ट में एक पैरासाइट तो है नहीं, अगर मान लीजिए कई सारे पैरासाइट आ गए और सारे अटैच करके सारे अपने एंजाइम जो हार्मफुल एंजाइम है उसको रिलीज़ कर रहे हैं और प्लस उसकी स्किन को डिसॉल्व कर रहे हैं, तो वो ऐसी एक कंडीशन आ जाती है जिसमें या तो फिश की डेथ हो जाती है या फिर उसे सीरियस इंजरी होती है। ठीक, तो ये धीरे धीरे उसकी स्किन को डिसॉल्व करते हैं और, और अपना फूड लेते रहते हैं। जब एक से ज़्यादा पैरासाइट उस पर अटैच हो जाते हैं तो ये कभी-कभी होस्ट की डेथ भी हो जाती है और सेकेंडरी इन्फेक्शन भी कॉज करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए इन्फेक्शन के दो स्टेजेस दी गई हैं, एक अर्ली स्टेज है और एक लेटर स्टेज है। तो अर्ली स्टेज में तो उतना खास डैमेज नहीं होता है, जैसे कुछ इरिटेशंस होती हैं, फिन क्लैपिंग होती है और रबिंग होती है। लेकिन जो लेटर स्टेज है, सेकेंडरी स्टेज है, उसमें कभी-कभी डेथ हो जाती है और सीरियस इंजरी हो जाती है उस पर्टिकुलर फिश को। इसीलिए कई सारे जो सैल्मन फिश हैं उनकी जो जनसंख्या है वो कम होती जाती है। तो अब ये इन्फेक्शियस है, प्लस ये कहीं ना कहीं इकोनॉमी को भी डैमेज या फिर डिक्रीज़ कर रही है। तो इसके लिए इसके कंट्रोल क्या हो सकते हैं, यहाँ पे कंट्रोल से पहले हम साइन की बात करेंगे कि जब किसी भी फ़िश को कोई भी ये डिजीज़ होती है तो उससे कुछ सिम्टम्स दिखाई देते हैं, कुछ साइन दिखाई देते हैं, जैसे अल्सर हो जाता है, स्किन में पीलिंग हो जाती है, फिश अपीयरिंग पेल यानी उसका कलर थोड़ा पेल येलोइश टाइप का हो जाता है, और ज़्यादा से ज़्यादा उसके म्यूकस सिक्रीट होने लगती है। फिन क्लैम्पिंग यानी जो उनके फिन्स हैं पहले जैसे फ्लैप होते थे उस तरह से फ्लैप नहीं हो पाते हैं। और यहाँ पे आप पिक्चर में देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा इंजरी हुई है, इसे ब्लड निकल रहा है।
उसके बाद हम इसे कंट्रोल कैसे कर सकते हैं? तो कंट्रोल हम कुछ केमिकल का यूज़ कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे दिया गया है रोटेनॉन एक केमिकल है जिससे हम रिवर में, रिवर जो है रिवर है या फिर लेक पॉन्ड, जहाँ पे भी ये फिशेस हैं, इनको अगर आ, इनकी अगर जैसे हम कहते हैं अगर हम फ़िश का कल्चर कर रहे हैं यानी उसे पिसी कल्चर कहते हैं, तो आप उस पर्टिकुलर रिवर में ये रोटेनॉन नामक केमिकल का छिड़काव कर सकते हैं और ऐसे पैरासाइट्स को आप मार सकते हैं ताकि आपकी फ़िशेस जो है उनको हार्म ना पहुँचे। प्लस फॉर्मलिन है, कॉपर सल्फेट है, हाइड्रोजन परऑक्साइड है, ये भी इफ़ेक्टिव होते हैं, तो आप इनका भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हमें जो भी आसपास की नदियाँ हैं या फिर हम ये कह सकते हैं कि समुद्र है, जहाँ पे भी तालाब, तो वहाँ पे फिशरमैन को हम एजुकेट कर सकते हैं, उनको पोस्टर्स के थ्रू बता सकते हैं, उनको वीडियो क्लिपिंग्स दिखा सकते हैं, तो वो भी कुछ एहतियात बरतेंगे। और जैसे यहाँ पे सल्फ्यूरिक एसिड का भी छिड़काव किया जाता है रिवर्स में ताकि वो पैरासाइट्स को मार सके और अपने और जो फिशेज़ हैं, होस्ट हैं, उनकी जान बचाई जा सके। तो ये कंट्रोल था कुछ। हम्म, ये क्वेश्चन लॉन्ग में आता है हमेशा। लॉन्ग में आएगा तो लाइफ साइकिल आएगी, प्लस कंट्रोल आएगा, प्लस पैथोजेनिसिटी तो इम्पोर्टेंट ही है। और अगर शॉर्ट में आता है तो ये सिर्फ इसके बारे में आपको इंट्रो देना पड़ेगा, प्लस मॉर्फोलॉजी बहुत है और कंट्रोल मेजर्स आप लिख सकते हो, ठीक। और अगर आपको प्रेजेंटेशन बनाना है तो आप इस तरह से बना सकते हैं, प्लस लास्ट में आप रेफरेंसेस का भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे मैंने किया था, मैंने दो बुक की हेल्प ली थी, प्लस पिक्चर्स के लिए तो गूगल से सर्च किया था। तो आप वो सब वेबसाइट, अगर आपने किसी वेबसाइट से हेल्प ली है तो आप उसका भी मेंशन कर सकते हैं रेफरेंसेस में। So thank you for all viewers. आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है, मेरी वीडियोस को आप देखते हैं, उसके लिए बहुत बहुत thank you. Thanks for watching.